नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel engineer Gopal Patel पर। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, RRB NTPC CBT 2 and group D previous year very important and repeated science के क्वेश्चन फ्रेंड्स। तो आज से हम लोग इसका सेट शुरू कर रहे हैं और ये आप लोग का साइंस का सेट वन है, क्योंकि आप लोग का रिजल्ट बहुत ही जल्द ही आने वाला है फ्रेंड्स। RRB NTPC CBT 1 का रिजल्ट बहुत ही जल्द आने वाला है और आप लोग को पता होगा कि जो CBT 2 exam होगा उसमें आपको 50 क्वेश्चन जीके और जीएस से रहेंगे, तो मिनिमम 15 से 20 क्वेश्चन आपको उसमें साइंस के ज़रूर देखने को मिलेंगे। तो आइए हम लोग उन्हीं PREVIOUS YEAR question का डिस्कशन करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं, कैप्सूल का आवरण, कैप्सूल का आवरण किसका बना होता है? तो कैप्सूल का आवरण बना होता है स्टार्च का, और स्टार्च का सूत्र होता है C six H ten O five. Next question देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकेंड, जोंक एवं केचुआ किस ग्रुप के जंतु हैं? तो जोंक एवं केचुआ एनिलिडा ग्रुप के जंतु हैं। और देखिए इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन है, एनिलिडा में उत्सर्जन उसके किस उत्सर्जी अंग द्वारा होता है? तो एनिलिडा में उत्सर्जन उसके उत्सर्जी अंग का नाम हो गया nephridia. Very important question है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर, सभी अम्ल में अनिवार्य रूप से पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? तो सभी अम्ल में अनिवार्य रूप से पाए जाने वाला तत्व है हाइड्रोजन। और हाइड्रोजन की खोज किसने की थी? तो हाइड्रोजन की खोज की थी कैवेंडिश ने, हेनरी कैवेंडिश। जो भी मैं एक्स्ट्रा पॉइंट बताऊंगा फ्रेंड्स आप लोग याद करते जाइएगा, जो आपकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होना है। और हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर क्या होता है? हाइड्रोजन का एटॉमिक नंबर एक होता है। और हाइड्रोजन के कितने समस्थानिक होते हैं? तो हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक, कौन कौन? ट्राइट्रियम, ड्यूट्रियम और प्रोटियम। वहीं अगर आप पूछे कि हाइड्रोजन का कौन सा समस्थानिक रेडियो सक्रिय होता है, तो हाइड्रोजन का रेडियो सक्रिय समस्थानिक होता है ट्राइट्रियम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव, पौधों के लिए सबसे अच्छा उर्वरक कौन सा है? तो पौधों के लिए सबसे अच्छा उर्वरक है कंपोस्ट। और फ्रेंड्स आप लोग वीडियो ज़रूर पूरा देखिए, और वीडियो आप ज़रूर पूरा देखिएगा तो आपको मैं दावा कर सकता हूँ कि आपको बहुत ही अच्छा लगेगा वीडियो। और बहुत अच्छा लगे वीडियो तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें, और अगर आप चैनल पर नए विजिट करें तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखते हैं हम लोग, डायनेमो का आर्मेचर किसका बना होता है? तो डायनेमो का आर्मेचर बना होता है इस्पात का। और इस्पात किसका मिश्रण है? तो इस्पात मिश्रण है लोहा और कार्बन का। वहीं अगर आपको बोले कि डायनेमो की खोज किसने की थी, तो डायनेमो का आविष्कार किया था फैराडे ने, माइकल फैराडे ने। और डायनेमो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो यह सिद्धांत यह वर्क करता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पर, ठीक है। एक क्वेश्चन के साथ साथ मैं आपको तीन से चार क्वेश्चन यहाँ पर बता रहा हूँ, तो आप सब लोग याद करते जाइएगा, और अगर चाहिए तो आप लोग नोट भी करते जाइएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है? तो लेमिनेरिया नामक शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है और आयोडीन को हम लोग आई से डिनोट करते हैं। इसका एटॉमिक नंबर होता है फिफ्टी थ्री। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट, असत्य फल के उदाहरण। तो असत्य फल के उदाहरण कौन कौन सा है हमारा? असत्य फल का उदाहरण है सेब, नाशपाती, कटहल और नारियल। ठीक है, आपको क्वेश्चन में पूछा जा सकता है, आपको चार ऑप्शन दे दिया जाएगा और पूछा जाएगा कि इनमें से कौन सा असत्य फल है या कौन सा असत्य फल नहीं है। तो आप लोग अगर चार याद किए हुए हैं, सेब, नाशपाती, कटहल और नारियल, तो आपको आसानी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन, सोना का अपेक्षित घनत्व कितना होता है? तो सोना का अपेक्षित घनत्व होता है उन्नीस दशमलव थ्री जीरो ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब। और सोना को हम लोग ए यू से डिनोट करते हैं। इसका एटॉमिक नंबर कितना होता है? इसका एटॉमिक नंबर होता है seventy nine. Next question, question number ten, Systema Naturae पुस्तक के लेखक कौन थे? ठीक है, सिस्टमा नेचर पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया था? तो यह लिखा गया था कार्ल लीनियस के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवन, मसालों की रानी किसे कहा जाता है? मसालों की रानी किसे कहा जाता है? तो मसालों की रानी इलायची कहा जाता है। वहीं अगर आपको बोल, बोले कि मसालों का बगीचा किस शहर को, तो मसालों का बगीचा आपको पता होगा केरल को कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, स्फिग्मोमैनोमीटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? स्फिग्मोमैनोमीटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना है। ठीक है, और स्फिग्मोमैनोमीटर से हम लोग क्या मापते हैं? तो स्फिग्मोमैनोमीटर से हम लोग रक्तचाप मापते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं, चुंबकीय फ्लक्स का एसआई यूनिट क्या होता है? तो चुंबकीय फ्लक्स का एसआई यूनिट होता है वेबर। ठीक है, या फिर आपको ऑप्शन में वोल्ट सेकेंड, तो ये भी आप लोग टिक आउट कर सकते हैं। Very important friends, volt second. ठीक है, अगर आपको बोल दे कि चुंबकीय फ्लक्स का बीमा बताइए, तो आपको सिर्फ उसका अगर एसआई यूनिट वेबर पता है तो आप बीमा निकालने में असमर्थ हो जाएंगे, जहाँ तक मुझे पता है। वहीं अगर आपको अगर आपको यह पता चल जाए कि चुंबकीय फ्लक्स का एसआई यूनिट एक और क्या होता है, वोल्ट सेकेंड, तो आप लोग इससे आसानी से उसका बीमा निकाल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, question number fourteen, chemical formula of siderite, यानी सीडेराइट का रासायनिक सूत्र क्या होता है? तो सीडेराइट का रासायनिक सूत्र होता है एफ ई सी ओ थ्री, और F E C O three या किसका हो गया यस, तो यह हो गया लोहा का, और लोहा को हम लोग एफ ई जनरेट करते हैं। एटॉमिक नंबर क्या हो गया, ट्वेंटी सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, मवेशियों में बांझपन रोग किसके कारण होता है? यानी मवेशियों में कौन सा रोग हो जाता है जिससे उसमें बांझपन उत्पन्न होता है? तो मवेशियों में बेंग रोग हो जाता है, तो मवेशी बांझ हो जाता है। ठीक है, बांझपन रोग हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सूर्य से सबसे दूर स्थित ग्रह कौन सा है? तो सूर्य से सबसे दूर स्थित ग्रह है कौन? वरुण, जिसे इंग्लिश में नेपच्यून बोलेंगे। वहीं अगर आपको पूछे कि सूर्य के सबसे नज़दीक, तो सूर्य के सबसे नज़दीक आपका हो जाएगा बुध, ठीक है, या फिर इंग्लिश में मरकरी बोलेंगे। वहीं अगर आपको बोले कि सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह, तो सबसे बड़ा ग्रह है सौर मंडल का बृहस्पति यानी जुपिटर। और वहीं अगर आपको पूछे कि सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह, तो सबसे छोटा ग्रह बुध, ठीक है। और वहीं अगर आप पूछे कि सौर मंडल में सर्वाधिक उपग्रह किस किस ग्रह के हैं, तो सर्वाधिक उपग्रह हैं शनि के। शनि के कितने उपग्रह हैं? शनि के बेरासी उपग्रह हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, प्लांक नियतांक, ठीक है, यानी प्लांक कांस्टेंट जिसे हम लोग स्मॉल एच से डिनोट करते हैं, जिसका मान कितना होता है? तो इसका मान होता है six point six two five into ten to the power minus thirty four joule second. तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है फ्रेंड्स, आपको क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि प्लांक नियतांक यानी प्लांक कांस्टेंट का एस आई यूनिट क्या होता है, तो उसका एस आई यूनिट होता है जूल सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं और आज का लास्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ठीक है। और जो भी मैं आपको क्वेश्चन कमेंट बॉक्स में कमेंट करने के लिए बताऊं कि उसका आंसर आप लोग जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, ठीक है। पानी का आयतन सबसे कम कितना डिग्री सेल्सियस पर होता है, तो आपको इसका आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना, ठीक है। और आपको पता होगा कि पानी का घनत्व सबसे अधिक कितना डिग्री सेल्सियस पर होता है, तो पानी का घनत्व सबसे अधिक चार डिग्री सेल्सियस पर होता है, ठीक है। तो मैंने आप लोग को दो क्वेश्चन आज दिए हैं, ठीक है। तो आप लोग वीडियो ज़रूर पूरा देखेंगे फ्रेंड्स, और आप लोग ज़रूर वीडियो को पूरा देखें तो आप लोग ज़रूर उन दोनों क्वेश्चनों का आंसर ज़रूर भेजें कमेंट में। और आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, और अगर आप चैनल पर नए विजिट कर रहे हैं फ्रेंड्स तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और प्रेस कर लें बेल आइकन को, जिससे आगे हम latest videos, latest vacancy and important news के बारे में आप लोग को तुरंत जानकारी मिलती रहेगी। और इस पीडीएफ को मैं हमेशा की तरह telegram channel पर अपलोड कर दूंगा। अगर आप लोग telegram channel से नहीं जुड़े हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप लोग वहां से जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends.